हलो दोस्तो आप लोग कैसे हैं उमीद होगा कि अच्छे होगे जो मेरे वेटे को खानी है जिसके लिए मैंने दोस्तो तीन टामाटर लिया है और इसको मैं बीच में से कट कर रही हूं इसको मैं अभी मैंने गैस पे तावा रख दिया है दोस्तों तवे में मैं थोड़ा से दो चमचले तेल डाल लए हूँ और इसमें मैं टमाटर डाल लए हूँ दोस्तों आप देख सकते हैं टमाटर को मैं अच्छे से भूनूँगी मैं उपर से थोड़ा से नमक डालूँगी थोड़ा से और इसको मैं ढख के एक मिनट तक पकाऊंगी इधर मैंने लिया एक कांदा एक हरी मीर्च थोड़ी से धनिया थोड़ा से लसन हरा लसन नहीं है दोस्तों इधर मैं हरी मीर्च को बीच में सिफ पाच चीरा लगा के उसको मैं पतला पतला छोटे चोटे पीस में कट कर लूँगी और अभी लेसुन भी कट करूँगी मैं किसको किसको टमाटर की चटनी पसंद है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आज मेरे बेटे को खाना है दाल चावल के साथ चटनी टमाटर की आज मैं होई बना रही हूं आप लोग भी आके खा लीजिए टमाटर की चटनी दाल चाहल रोटी इनको भी मैंने कट कर लिया है अभी कांदा काटूंगी मैं कांदे काटूंगी मैं चोटे सोच मीडियम चोटे चोटे साइज में काटूंगी मैं कांदे को भी आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगें दोस्तों तो मेरे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें सेयर करें और जो मेरे चैनल पर नए है वो भी मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और सेयर करें, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लगती है, अभी मैंने कादा कट चुका है, अब हरी धनिया कट करूंगी मैं, आप चाहित इसमें हरा लेसुन भी डाल सकते हैं, और भी अच्छा लगेगा, मेरे पास नहीं था तो मैंने स टूखा ऐल लसू लिया है, तीन कली, इसको हरी धनिया भी हमारी कट चुकी है, अभी हमारे कट चुका है, अभी हम टमाटर को देखेंगे, होल गया लाएक हुआ है की, नहीं चटनी बनाने लायक, अभी टामाटर को हम देखने जा रहे हैं अब देख सकते हैं उपर से इसका छिलका थोड़ा हड़ चुका है इसको हम पल्टी मार लेंगे बहुत गरम है और मैं अभी इसको और थोड़ा से पकाऊंगी एक मिनट तक ले किदर से भी अच्छे से हो जाए और यह हो चुका है इसको मैं निकाल ले रही हूँ एक प्लेट थाली में और इसका मैं ऊपर से जो चुका होता है उसको मैं निकाल ले हूँ यह बहुत गरम है बहुत गरम है और मेरे को बेटे को कहीं जाना है तो इसके लिए मेरे को जल्दी करना है ने तो चला जाएगा बीना खाला खाये तो अभी मैं इसके छिलके को निकाल के छिलका हमारा निकल चुका है टमाटर का अभी भी इस बहुत गरम है इसमें से आप देख सकते हैं भाप निकल लही है और इसको भी मसलना है जया आप हाथ से करें या जो होता है ना आलू मैस करने वाला ऐसा वाला तो इससे कर सकते हैं तो अभी गरम है इसके लिए मैं इसको लिया है दोस्तों इससे बहुत अच्छे से भी हो जाता है हाथ से भी करते हैं थोड़ा ठंडा हो जाए तो हाथ से भी कर सकते हैं तो इसको मैं ऐसे मसलना और जो हमारा एले सून और हरी धनिया हरी मीर्च और कांदा काटा है उसको मैं इसमें मिक्स कर लूँगी स्वाधा नुसार इसमें थोड़ा से मैंने नमक डाला है इसका मैंने वीडियो करना सूट करना भूल गई थी दोस्तों सोरी उसके लिए यह हमारा गाउं का राई का तेल है मैं बीच में डालना चाहती थी लेकिन उसाइड में गिर गया और मैंने थोड़ा से नीबू करस लिया है आप चाहे तो ले या ना ले दोस्तों आपके उपर हैं और इसमें थोड़ा से उपर से राई का तेल डालो तो बहुत अच्छा का है दाल चावल एच टमाटर की चटनी अचार रोटी आप लोग देख सकते हैं मेरा बेटा आ गया खाना खाने के लिए मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो लाइक कमेंट जरू करना फिर मिलूंगी बाए दोस्तों